सो अभी हम डिस्कस करेंगे question number 11 from test your knowledge Ind AS 36, और ये एग्जाम के लिए मैं कहूँगा बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बड़ा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आने का पूरा चांसेस रहेगा। हम अच्छे से करेंगे इस क्वेश्चन को। चलिए स्टार्ट करते हैं, आराम से हो जाएगा। मतलब क्वेश्चन समझेंगे अच्छे से, अगर आप क्वेश्चन समझोगे नहीं ना, ये क्वेश्चन आप अटेम्प्ट ही नहीं कर पाओगे, रट्टा लगाओगे तो दिक्कत आ जाएगी। एक एक चीज़ों को आपको समझना है, क्लैरिटी आपको लेना है, एंड फिर आप देखना ये क्वेश्चन कितने अच्छे से आप संभाल लोगे। तो इसलिए मैं थोड़ा टाइम लूंगा ताकि मैं इस क्वेश्चन को बेस्ट अंडरस्टैंडिंग आपको दे सकूं, ताकि अभी आप टाइम लगा दो पर एग्जाम में आपको टाइम लगाना ना पड़े। चलिए स्टार्ट करते हैं। Elia Limited is a manufacturing company which deals into manufacturing of cold drinks and beverages. It is having various plants across India. There is a machinery A in Baroda plant which is used for the purpose of bottling. यानी बॉटलिंग का काम करता है कौन? Machinery A. There is one more machinery which is machinery B. यानी मशीनरी ए तो है ही, एक और मशीनरी है डेट इज मशीनरी बी, जो कि क्लब कर दिया गया मशीनरी ए के साथ। चलिए सम-, समझेंगे आगे। Machinery A can individually have an output and also sold independently in the open market. यानी मशीनरी ए का जो भी आउटपुट है मान लो वो इंडिविजुअली ओपन मार्केट में सोल्ड हो सकता है, एक्टिव मार्केट में सोल्ड हो सकता है। तो हमने क्या देखा था, अगर वो जनरेट कर रहा है कैश इनफ्लोज तो भी माना जाएगा वो इंडिविजुअली उसका वैल्यू न्यूज निकाला जा सकता है। और अगर वो capable of generating cash flows है, that means अगर मान लो वो आउटपुट जो निकाल रहा है उसका एक्टिव मार्केट है, तो उसमें भी हम क्या कहेंगे, वो इंडिविजुअली कैपेबल है ऑफ जनरेटिंग कैश फ्लोज, तो उसका वैल्यू न्यूज निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमें ये बताया कि machinery A can individually have an output and also sold independently in the open market. तो ये आउटपुट जो निकालता है इसको ओपन मार्केट में बेचा जा सकता है। तो चलिए मशीनरी ए हमें यहाँ तक समझ में आ रहा है कि इंडिविजुअली कैश फ्लो जनरेट कर सकता है। Machinery B cannot be sold in isolation and without clubbing with machine A, it cannot produce output as well. तो यानी मशीनरी बी जो है ना वो सोल्ड नहीं कर सकता कुछ भी, और वो आउटपुट भी कुछ निकाल के बेच नहीं सकता मार्केट में। यानी कहीं ना कहीं मशीनरी बी जो है वो बोल दिया गया कि मशीनरी ए में डिपेंडेंट है। तो अभी तक हमने क्या समझा कि मशीनरी ए जो है इसका आउटपुट मार्केट में बिकता है, है ना, ये capable of generating cash flows. तो मशीनरी ए एक इंडिविजुअल कैश जनरेटिंग यूनिट है, है ना, और इसका इंडिविजुअली वैल्यू न्यूज निकाल सकते हैं, रिकवरेबल अमाउंट निकाल के इंपेयरमेंट भी कर सकते हैं। पर वही मशीनरी बी की मैं बात करूं, can not generate cash flows, है ना, तो यानी यहां पर हमें सहारा लेना पड़ेगा किसका, smallest identifiable group of CGOs, इसका हमें सहारा लेना पड़ेगा क्योंकि machinery B independently cash flow generate करने में सक्षम नहीं है। आगे बढ़ते हैं।
Machine, the company considers this group of asset as a cash generating unit and an inventory amounting to rupees 2 lakh and goodwill amounting to rupees 1.5 lakh is included in such CGU. तो यहाँ पर मुझे अभी तक क्या समझ में आया, मैं आपको वापस से समझा रहा हूँ। एक तो मैं कहूँगा कि जो मशीनरी ए है ना, ये खुद से ही capable of generating cash flows, तो ये इंडिविजुअल सीजीयू है। और साथ ही साथ, और साथ ही साथ पता है क्या हो रहा है, और साथ ही साथ क्या हो रहा है कि मशीनरी ए के साथ मशीनरी बी को मिलना पड़ता है कैश फ्लो जनरेट करने के लिए। और इसी सीजीयू के अंदर इन्होंने हमें क्या बताया कि इन्वेंट्री और गुडविल भी है इसी सीजीयू के अंदर। इन्वेंट्री कितने का है, 2 लाख रुपीस का इन्वेंट्री है, और गुडविल कितने का है, 1.5 लाख रुपीस का गुडविल है। तो मैंने बेसिक क्लास में सारा चीज समझाया था कि जबकि रिकवरेबल अमाउंट जो है वो तो पूरा सीजीयू का निकल के आएगा, तो जो रिकवरेबल अमाउंट अगर पूरा का पूरा सीजीयू का निकल के आएगा तो कैरिंग अमाउंट जो है वो कैरिंग अमाउंट भी हम पूरा ही लेंगे ना। तो जैसे मैंने आपको एग्जांपल समझाया था कि मान लो फॉर एग्जांपल कोई आया बंदा, उसने कहा कि वो मेरा, मेरा पूरा फ्लैट खरीद लेगा, फ्लैट के अंदर अलमारी से लेके मेरा लैपटॉप से लेके आईपैड सब कुछ वो ले लेगा, और उसने मुझे ऑफर कर दिया 2 करोड़ रुपीज वो मुझे देगा और वो सारा चीज ले जाएगा। तो आप बताइए जब मैं चेक करना चाहूंगा कि मेरा फायदा हो रहा है घाटा हो रहा है, तो क्या मैं अपने कैरिंग अमाउंट में सिर्फ फ्लैट को इंक्लूड करूंगा कि वो आईपैड वगैरह सारे चीजों को इंक्लूड करूंगा? सबको इंक्लूड करूंगा ना। वैसे यहाँ पर रिकवरेबल अमाउंट पूरा सीजीयू का अगर निकलेगा तो आपको कैरिंग अमाउंट के अंदर उस सीजीयू के अंदर जितने आइटम्स हैं उन सबको लेना पड़ेगा, भले उस पर ind as 36 अप्लाई हो या ना हो, मैटर नहीं करता। और लास्ट में वैसे भी उस पर इंपेयरमेंट नहीं करेंगे, बस वो तो बेटर कंपैरिजन करने के लिए illustration 11 में मैंने आपको ये चीज समझाया था, जस्ट बेटर कंपैरिजन करने के लिए हम क्या करेंगे, अगर रिकवरेबल अमाउंट पूरा सीजीयू का है तो कैरिंग अमाउंट पे पूरा सीजीयू का लेंगे, तभी तो बराबर कंपेयर होगा। तो इसलिए यहाँ पर एक तो ये हमारा इंडिविजुअल कैश जनरेटिंग यूनिट है एंड दूसरा एक सीजीयू ये है जिसके अंदर machine A, machine B, inventory और आपका गुडविल है, और ये पूरा सीजीयू मिला के कितना होगा हम बाद में देखेंगे। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। अभी machinery A was purchase on 1 April 2013। अच्छा, मशीनरी ए आपने परचेज कब किया? 1 अप्रैल 2013 को परचेज किया for rupees 10 lakh and residual value is rupees 50,000। Machinery B was purchase on 1 April 2015 for rupees 5 lakh और इसका कोई रेसिडुअल वैल्यू नहीं है, यानी मशीनरी ए का रेसिडुअल वैल्यू है हमें बताया, मशीनरी बी का कोई भी रेसिडुअल वैल्यू नहीं बताया हमें। आगे देखते हैं, the useful life of both the machine is 10 years, दोनों का लाइफ 10 इयर्स का है useful life. The company expects following cash flows in the next 5 years pertaining to machinery A, the incremental borrowing rate of the company is 10%। और यहाँ पर आप देखो नेक्स्ट 5 इयर्स का हमें कैश फ्लोज दे दिया इन्होंने, और लास्ट में इन्होंने बोला कि ये एक्सक्लूडिंग रेसिडुअल वैल्यू है, तो ठीक है, जो रेसिडुअल वैल्यू वो भी हम लेंगे, बात कर लेंगे। पर पता मुझे सबसे ज्यादा दिक्कत यहाँ पर क्या आई, दिक्कत यहाँ पर क्या है कि इन्होंने हमें बताया कि मशीनरी ए आपने 1 अप्रैल 2013 को परचेज किया और मशीनरी बी आपने 1 अप्रैल 2015 को परचेज किया। इन्होंने हमें ये नहीं बताया कि आज का डेट कौन सा है, ये कौन से डेट में आप बता रहे हो, कितने साल के बाद आप हमें बता रहे हो, ये नहीं बताया इन्होंने हमें।
ये बताया नहीं। तो यहाँ पर लेकिन है नीचे जैसे कि हम इससे क्या निकालेंगे, इससे हम वैल्यू इन यूज निकालेंगे, और वैल्यू इन यूज को हम कंपेयर किससे करेंगे, fair value minus cost to sell. दोनों का हायर ही तो दोनों का हायर ही तो लेंगे और उसी को तो रिकवरेबल अमाउंट मानेंगे। पर नीचे आपको देखो दिया हुआ है थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 को मार्केट वैल्यू बता दिया मशीनरी ए का, यानी fair value minus cost to sell वगैरह नीचे इंफॉर्मेशन दिया हुआ रहेगा। तो यहाँ पर हम क्या करें पता है, एज्यूम कर रहे हैं थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 के बारे में ये बात कर रहे हैं। ये हमारा एजम्पशन है कि ये जो आपको कैश फ्लोज दिया हुआ है थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 का आपको यहाँ पर कैश फ्लोज दिया हुआ है, ये हमारा एजम्पशन है यहाँ पर। चलिए, तो मुझे उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया। और ये मशीनरी ए का कैश फ्लो है। और ऑब्वियसली बात आप देखो ना, मशीनरी ए आपने फर्स्ट अप्रैल 2013 को खरीदा और यहाँ पर फाइव इयर्स का ही कैश फ्लोज दिया हुआ है आपका, फाइव इयर्स का कैश फ्लोज दिया हुआ है। तो हम ऑब्वियसली बात है हम ये देखेंगे कि फाइव इयर्स के बाद का लेटर का क्या डेट होगा, थर्टी फर्स्ट मार्च 2018। यहाँ से फाइव इयर्स ही बचते हैं मशीनरी का लाइफ। लेकिन ऐसा नहीं है, हम इसको कंक्लूजन में नहीं ले सकते, जस्ट हमारे एजम्पशन है, क्योंकि हमने थ्योरी में पढ़ा भी है कि जनरली अनलेस जस्टिफाइबल हो तब बात अलग है, जनरली हम फाइव ईयर्स से ज़्यादा का कैश फ्लो प्रोजेक्शन नहीं करते, हम उतना ही करते। उसके बारे में हमने डिस्कशन किया था पूरे अच्छे से रेगुलर क्लास में। तो चलिए आपको समझ में आया अच्छी तरीके से यहाँ पर। अब आगे जैसे कि हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए पता है, थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 का मशीनरी ए का कैरिंग अमाउंट और मशीनरी बी का कैरिंग अमाउंट हमें जानना चाहिए, क्योंकि थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 को कैरिंग अमाउंट हमारे पास होगा तभी तो उसको हम रिकवरेबल अमाउंट से कंपेयर कर पाएंगे। तो अभी मैं क्या करूंगा, सबसे पहले आपको आराम से समझाऊंगा। सबसे पहले मैं जानना चाहूंगा carrying amount of machinery on thirty first March 2018, A on thirty first March 2018, ये क्या होगा आप देखिए। तो आप यहाँ पर समझिए कॉस्ट कितना था, यहाँ पर होगा कॉस्ट जो होगा माइनस फाइव ईयर्स का डेप्रिसिएशन, क्योंकि फर्स्ट अप्रैल 2013 को खरीदा है ना, और वहां से फाइव ईयर्स का डेप्रिसिएट करेंगे तब थर्टी फर्स्ट मार्च में पहुंचेंगे। आपका कॉस्ट यहाँ पर लगा हुआ है आई थिंक सो टेन लाख था क्या, देख लेता हूँ, टेन लाख रुपये इसमें परचेज किया और रेसिडुअल वैल्यू फिफ्टी थाउजेंड है। तो यहाँ पर अगर रेसिडुअल वैल्यू फिफ्टी थाउजेंड है तो बताओ क्या टेन लाख को हम टेन ईयर्स में डेप्रिशिएट करेंगे कि नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड को करेंगे? ऑब्वियसली नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड को डेप्रिशिएट करेंगे। तो आपका जो फाइव ईयर्स का डेप्रिसिएशन होगा वो होगा nine lakh fifty thousand divided by ten years into five years, है ना, क्योंकि फिफ्टी थाउजेंड सेल्वेज के वैल्यू तो सेल्वेज के भाव पे आपको मिलेगा ही। अल्टीमेटली डेप्रिसिएशन नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड का होगा over a period of ten years, यानी एवरी ईयर नाइन्टी फाइव थाउजेंड का डेप्रिसिएशन होगा। तो फाइव ईयर्स का डेप्रिसिएशन कितना होगा, फाइव लाख में से ट्वेंटी फाइव थाउजेंड हटा दो, यानी फोर लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड का डेप्रिसिएशन होगा, यानी ten lakh minus four lakh seventy five thousand, और ये आ गया कितना, फाइव लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। ये हमारा कैरिंग अमाउंट है, कब का, थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 का हमने कैरिंग अमाउंट निकाल लिया एसेट ए का। चलिए ये हमने समझा। अब आगे हम देखते हैं, आगे हम क्या करेंगे, कैरिंग अमाउंट ऑफ निकालेंगे, मशीनरी बी निकालेंगे थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 का। यहाँ पर भी कॉस्ट माइनस, अब देखेंगे हम कब खरीदा आपने, आपने इसे खरीदा फर्स्ट अप्रैल 2015 को फॉर रुपीज फाइव लाख और इसका कोई रेसिडुअल वैल्यू नहीं, इसका लाइफ भी टेन ईयर्स ही है। तो यहाँ पर आप देखिए ना, आपने खरीदा है फर्स्ट अप्रैल 2015 को, आज ये थर्टी फर्स्ट मार्च 2018, यानी कितना साल बीता, थ्री इयर्स बीता है, बीता है। तो यहाँ पर थ्री इयर्स का डेप्रिसिएशन होगा। जब खरीदा वहां से थ्री इयर्स ही तो पास हुआ है, तो थ्री इयर्स का डेप्रिसिएशन होगा। यानी फाइव लाख में खरीदा हमने, माइनस क्या होगा, फाइव लाख को हम टेन ईयर्स पे डेप्रिशिएट करेंगे और थ्री इयर्स का हमें डेप्रिसिएशन चार्ज करना है, यानी ये आ जाएगा थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड। चलो पूरा लिखता हूँ, five lakh minus one lakh fifty thousand, ये आ गया हमारा कितना, थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड हम हमारा carrying amount of machinery B भी हमारा आ गया, कोई प्रॉब्लम यहाँ तक नहीं हुई। यानी हमें carrying amount machinery A machinery B का थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 का हमें मिल चुका है। अब आगे अगर हम प्रोसीड करते हैं तो, तो आगे यहाँ पर आपको बताया गया कि देखो एसेट ए जो है वो इंडिविजुअली कैश फ्लो जनरेट कर सकता है। तो आप बताइए, हम अगर सीजीयू का भी हमें इंपेयरमेंट करना है तो सीजीयू का इंपेयरमेंट करने से पहले मैंने आपको समझाया था, पहले आप इंडिविजुअल एसेट को इंपेयर करो, है ना, इंडिविजुअल एसेट को इंपेयर करो, उसके बाद सीजीयू को इंपेयर करेंगे, हमने ये समझा। तो इसीलिए यहां पर हमें क्या करना चाहिए, पहले देखो ना, अरे टोटल मान लो चार पांच एसेट्स हैं, टोटल चार पांच एसेट्स हैं, उसमें एक एसेट गुनहगार है, हमें पता चल चुका है, तो पहले उसको सजा दो ना, बाद में बाकी को अगर बचेगा तो हम सजा देंगे। जो असली गुनहगार है पहले तो उसे सजा मिल जाना चाहिए। और सीजीयू को अगर हम सीधा साथों साथ अगर हम इंस्टेंटली अगर हम सीजीयू को डायरेक्टली इंपायर कर देंगे तो वैसा सिचुएशन में क्या होगा, सीजीयू को इंपायर करने पर ऑटोमेटिकली हमें प्रो राटा सबको इंपायर करना पड़ेगा, क्योंकि जब आप सीजीयू का सहारा लेते हो तो विद इन द सीजीयू जितने भी एलिजिबल एसेट्स है सब में प्रो राटा इंपायरमेंट होता है, ये तो प्रॉब्लम आ जाएगी। इसलिए आपको ये हमेशा ध्यान में रखना है कि पहले कोई इंडिविजुअल एसेट्स इंपायर हो रहा है तो उसे इंपायर करो, फिर सीजीयू को इंपायर करो। और जहां सीजीयू और ग्रुप ऑफ सीजीयू है तो पहले सीजीयू को इंपायर करो, फिर ग्रुप ऑफ सीजीयू को इंपायर करो। यानी छोटी जगह पे पकड़ो, छोटे लोगों को पकड़ो, पहले उसे पीटो, फिर बाद में बड़े को पीटना। तो इसलिए यहाँ पर एसेट ए जो है वो इंडिविजुअली कैश फ्लो जनरेट कर सकता है, तो एसेट ए काम क्या करेंगे, रिकवरेबल अमाउंट निकाल के उसका इंपेयरमेंट करने की कोशिश करेंगे। बाद में अगर कोई सीजीयू का इंपेयरमेंट होना है तो वो हमें करना चाहिए। तो अभी हम यहाँ पर देखते हैं आगे, जैसे मैंने आपको समझाया था यहाँ पर क्वेश्चन में कि मशीनरी बी जो है वो मशीनरी ए के सहारे पे ही है, पर मशीनरी ए इकलौता अपना काम कर सकता है, और एक सीजीयू है जिसमें मशीनरी ए मशीनरी बी हो गई, साथ में आपका इन्वेंट्री और गुडविल भी होगा, ये पूरा मिला के एक सीजीयू बनता है। अभी आगे हम पढ़ते हैं, चलिए आगे आप यहाँ पर देख सकते हो कि थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 का मशीनरी ए का कैश फ्लोज दिया हुआ है, मशीनरी ए का कैश फ्लोज दिया हुआ है, इससे क्या हम वैल्यू न्यूज नहीं निकाल सकते? यस। और आप बताओ वैल्यू न्यूज निकालने के लिए हम क्या करते हैं, हम देखते हैं फ्यूचर में क्या हमारा कैश फ्लोज आएगा, और लास्ट में कबाड़ी से भी क्या आएगा ये भी हम लेते हैं, सेल्वेज वैल्यू वो भी तो मिलेगा हमें, वो भी तो मशीन का हिस्सा है, मशीन का वैल्यू का हिस्सा है, तो ये भी हम लेंगे क्योंकि कैरिंग अमाउंट ऑफ मशीन में सब कुछ है, और आप वैल्यू न्यूज से भी आज का ही कैरिंग अमाउंट की तरह रिकवरेबल अमाउंट आप निकाल रहे हो, तो इसलिए यहाँ पर भी क्या आएगा, रेसिडुअल वैल्यू भी आएगा, और ये एक्सक्लूडिंग है बोला तो हमें यहाँ पर लेना पड़ेगा कितना, फिफ्टी थाउजेंड जो रेसिडुअल वैल्यू है ना, मशीनरी ए का क्वेश्चन है दिया हुआ था फिफ्टी थाउजेंड का, ये हमें लेना है। चलिए तो अभी हम वैल्यू न्यूज निकालने की कोशिश करते हैं।
Calculation of value in use of machinery A on thirty first March two thousand eighteen, first year, second, third, fourth, fifth. चलिए कैश फ्लोज देखते हैं सारे कितने, one fifty, one one, one fifty, one, one lakh fifty thousand और इधर वन लाख आ गया, और साथ में इधर एक और है फिफ्टी थाउजेंड। ये क्या है, ये सेल्वेज है, ये रेसिडुअल वैल्यू है और ये भी आता है, है ना। अब क्या करेंगे, इसे पुल करने के लिए हमें क्या चाहिए, डिस्काउंट रेट चाहिए होता है हमें। तो डिस्काउंट रेट क्या क्वेश्चन है, मैं मेंशन किया है कहीं पर, ये रहा incremental borrowing rate ten percent, discount rate यही है आपका। मैंने रेगुलर क्लास में समझाया था ना, हम रिस्क स्पेसिफिक से डिस्काउंट रेट निकालते हैं, अगर वो पॉसिबल नहीं है तो हम weighted average cost of capital लेते हैं, वो पॉसिबल नहीं तो इंक्रीमेंटल बोरोइंग रेट लेते हैं या फिर अदर मार्केट बोरोइंग रेट लेते हैं। तो यहाँ पर इंक्रीमेंटल बोरोइंग रेट दिया हुआ वो ले लेंगे हम, डिस्काउंट रेट कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए अभी हम क्या करेंगे, सबको पुल करेंगे। कितना टेन परसेंट है ना डिस्काउंट रेट, फिर से देख लेता हूँ, टेन परसेंट का डिस्काउंट रेट है, तो हमें पुल करना है। और इसे भी हम क्या करते हैं, एक बार ये रब कर रहा हूँ, रेसिडुअल वैल्यू जो है ये वन लाख फिफ्टी थाउजेंड हो गया ना, इसे भी पुल करना है। चलिए ये सारा हम पुल करेंगे। तो अभी आप देखिए यहाँ पर मैं पुल करने का एक तरीका बता रहा हूँ। देखिए यहाँ पर one lakh fifty thousand common है, यहाँ पर one lakh fifty thousand common है, यहाँ पर one lakh fifty thousand common है, तो इन तीनों को हम एक साथ खींच सकते हैं। टेन परसेंट से हमें खींचना है। तो देखिए हम कैसे खींचेंगे कैलकुलेटर में। ऐसे तो आपको आता ही होगा, पर फिर भी मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको, चलो करते हैं। One lakh fifty thousand divided one point one zero किया मैंने, तो इसके वन ईयर का मैंने इंटरेस्ट निकाल दिया इसमें से, फर्स्ट ईयर वाले में से, तो मैं इक्वल करूंगा। तो क्या ये मुझे चाहिए फर्स्ट ईयर में आपका है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड ईयर से, इक्वल एम प्लस पे छोड़ दिया मैंने। फिर वापस से इक्वल करूंगा तो दो बार पुल होगा, और सेकंड ईयर में तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड ही नहीं, तो एम प्लस नहीं करूंगा। फिर तीसरा इक्वल फिर दबा दूंगा, थर्ड ईयर में भी नहीं है, चौथा वाला मैं दबा के एम प्लस रखूंगा, पांचवें वाले में दबा के एम प्लस रखूंगा, एम आर सी कर दूंगा, ये आएगा three three one nine five three, ये आ गया हमारा। फिर नेक्स्ट आपका वन लाख जो है, दो वन लाख है, तो मैं वन लाख डिवाइडेड one point one zero, equal मैं एम प्लस नहीं करूंगा क्योंकि फर्स्ट ईयर में नहीं है, फिर इक्वल मैं एम प्लस करूंगा, फिर इक्वल मैं एम प्लस करूंगा सेकंड ईयर थर्ड ईयर का, और फोर्थ फिफ्थ में तो है ही नहीं, तो एम आर सी कर दिया मैंने one five triple seven six.
और इसे टोटल कितना आ जाएगा, double three one nine five three, यार four eight nine seven two nine point one है तो four eight nine seven three zero लिख देता हूँ, हाँ चल जाएगा। Four eight nine seven three zero हमने लिख दिया राउंड ऑफ करके। चलिए तो four eight nine seven three zero हमारा क्या आया, वैल्यू इन यूज आ गया हमारा, किसका, ऑफ एसेट ए का आया, सिर्फ ये एसेट ए का है, आपको ये ध्यान में रखना है। वैल्यू इन यूज हमने एसेट ए का निकाल लिया। अभी हमें क्या निकालना चाहिए, अभी हमें निकालना चाहिए, हमें ये जानना है कि fair value minus cost to sell क्या होगा, तभी तो रिकवरेबल अमाउंट निकल के आएगा आपका। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। On thirty first March two thousand eighteen the professional valuers have estimated that the current market value of machinery A is rupees seven lakh. तो आपका fair value minus cost to sell होना है, ये तो करंट मार्केट वैल्यू मतलब ये फेयर वैल्यू है, सेवन लाख आपको मिलेगा। The valuation fee was rupees one lakh. There is a need to dismantle the machinery before delivering it to the buyer. Dismantling cost is rupees one point five zero lakh. Specialized packaging cost would be rupees twenty five thousand and the legal fees would be seventy five thousand. तो आप मेरी बातों को समझिए। यहाँ पर, यहाँ पर आप देखिए, सबसे पहले अगर मैं बात करूं आपसे कि आपका यहाँ पर जो खर्चा है वन लाख रुपीस का वैल्यूएशन फी का खर्चा है, क्या ये वैल्यूएशन फी का खर्चा आपका, आप ये कहोगे कि डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल कॉस्ट है आपका, कि क्या ये कॉस्ट ऑफ डिस्पोजल है? मैं बताऊं ये कॉस्ट ऑफ डिस्पोजल नहीं है। कॉस्ट ऑफ डिस्पोजल मतलब इंक्रीमेंटल कॉस्ट जो आपका लगना है वो तभी लगेगा जब आप डिस्पोज करोगे, लेकिन वैल्यूएशन वंस आपने करा दिया, भले आप उसे फिर बेचो या ना बेचो, ये तो आपका वैल्यूएशन का फीस लगेगा ही। तो ये ध्यान में रखें, ये कभी भी not a part of cost of disposal, ये आपका कॉस्ट ऑफ डिस्पोजल का हिस्सा होगा ही नहीं। कॉस्ट ऑफ डिस्पोजल का मतलब ये है कि डिस्पोज करने पर ही खर्चा लगेगा, नहीं डिस्पोज करेंगे तो खर्चा नहीं लगेगा। आपने वैल्यूएशन करा है, वैल्यूएशन करा है, अब अगर डिस्पोज नहीं भी करोगे तो भी पेमेंट तो करना ही पड़ेगा वैल्यूएशन का, तो ये आपका कॉस्ट ऑफ डिस्पोजल नहीं है, ये हमने समझा। फिर आगे डिसमेंटलिंग, ऑब्वियसली बात है अगर डिस्पोज करोगे तो डिसमेंटल करना ही पड़ेगा, डिस्पोज करोगे तो डिसमेंटल करना ही पड़ेगा, आपके पास उपाय नहीं है। डिस्पोज नहीं करोगे तो डिसमेंटल रिमूव नहीं करना पड़ेगा एसेट को, तो ये आपका कॉस्ट ऑफ डिस्पोजल है। फिर स्पेशलाइज्ड पैकेजिंग कॉस्ट, ऑब्वियसली ये भी कॉस्ट ऑफ डिस्पोजल है क्योंकि हम पैकेजिंग करके उसे बेचेंगे, बेचेंगे तो पैकेजिंग करना पड़ेगा, नहीं बेचेंगे तो पैकेजिंग नहीं करना पड़ेगा। और लीगल फीस, लीगल फीस आपका सेवेंटी फाइव थाउजेंड जो है, ये लीगल फीस भी हम ये बोलेंगे जैसे प्रॉपर्टी वगैरह ट्रांसफर करने का आपका खर्चा लगता है, तो सोल्ड करेंगे तभी तो ट्रांसफर वगैरह का खर्चा लगेगा, जैसे डॉक्यूमेंट्स वगैरह हम ट्रांसफर करते हैं, तो ये भी आपका खर्चा क्या होगा, कॉस्ट ऑफ डिस्पोजल माना जाएगा। तो अगर मैं बात करूं यहां पर, मैं कहूंगा calculation of fair value minus cost to sale of asset A, ये क्या होगा, हम कहेंगे कि सेवन लाख रुपीस हमारा फेयर वैल्यू है, या फिर हम ऐसे लिखते हैं माइनस कॉस्ट टू डिस्पोजल, और फेयर वैल्यू हमारा कितना है, सेवन लाख रुपीस है, सेवन लाख रुपीस हमारा फेयर वैल्यू हो गया। और खर्चा क्या किया हमारा, खर्चा वन लाख तो आएगा नहीं, one lakh fifty thousand, twenty five thousand, seventy five thousand, ये हमारा डिस्पोजल का तीनों खर्चा होगा। वन लाख फिफ्टी थाउजेंड में twenty five thousand, seventy five thousand, यानी आएगा कितना आपका two lakh fifty, three four lakh fifty thousand आपका fair value minus cost to sell होगा। तो आप बताइए यहाँ पर कौन सा हायर है आपका, ये हायर है कि आपका ये हायर है? ऑब्वियसली four eight nine seven three zero higher है। तो देयरफॉर हम क्या ये नहीं कह सकते रिकवरेबल अमाउंट ऑफ एसेट ए कितना होगा, हायर वाला इक्वल होगा four eight nine seven three zero, ये हमारा रिकवरेबल अमाउंट हो गया। और एसेट ए का कैरिंग अमाउंट कितना है, ये रहा एसेट ए का कैरिंग अमाउंट five lakh twenty five thousand है ना, तो देयरफॉर इंपेयरमेंट लॉस आ रहा है क्या? यस आ रहा है। पहले इंडिविजुअली एसेट ए को हमने इंपेयरमेंट कर दिया और इंपेयरमेंट लॉस इसका कितना आएगा, five lakh twenty five thousand minus four eight nine seven three zero, three five two seven zero का इंपेयरमेंट लॉस आ रहा है। तो देयरफॉर ऑब्वियस सी बात है रिवाइज्ड कैरिंग अमाउंट कितना होगा, रिवाइज्ड कैरिंग अमाउंट अगर हम निकालेंगे तो हम कहेंगे कि कैरिंग अमाउंट ऑफ एसेट था five lakh twenty five thousand minus हमने कर दिया impairment loss three five two seven zero, ये पीएल में जाएगा और अल्टीमेटली four eight nine seven three zero आप रिकवरेबल अमाउंट में पहुंच जाओगे और ये आपका क्या होगा, रिवाइज्ड कैरिंग अमाउंट। यानी हमने इंपेयरमेंट जब भी करते हैं तो हम रिकवरेबल अमाउंट पे पहुंच जाते हैं यहाँ पर। तो चलिए हमने रिवाइज कैरिंग अमाउंट निकाल लिया किसका, एसेट ए का, ए का हमने रिवाइज कैरिंग अमाउंट निकाल लिया। अब हम बात करेंगे एसेट बी का। तो आप बताइए क्या एसेट बी, क्या एसेट बी यहाँ पर इंडिविजुअली कैश फ्लो जनरेट करता है? नहीं करता है, तो उसका हम इंडिविजुअली इंपेयरमेंट टेस्टिंग नहीं कर सकते। तो अभी हमें क्या करना पड़ेगा, अभी हमें सीजीयू का इंपेयरमेंट टेस्टिंग करना पड़ेगा, है ना। तो यहाँ पर अब हम नेक्स्ट क्या करेंगे, इंपेयरमेंट टेस्टिंग जो हम करेंगे ना वो हम सीजीयू का करेंगे, ऑफ एंटायर सीजीयू, सीजीयू का करेंगे। तो सीजीयू का अगर मैं बात करूं तो कैरिंग अमाउंट ऑफ सीजीयू क्या होगा, ये होगा carrying amount of asset A, पर ध्यान रखना ये हम लोग रिवाइज्ड वाला लेंगे क्योंकि हमने ऑलरेडी एसेट ए को इंपायर कर दिया है। तो आपके बैलेंस शीट में अब ये नया एसेट दिखेगा और यही हम लेंगे कैरिंग अमाउंट में, क्योंकि जो इंपेयरमेंट हुआ ये आपका पीएल में चला गया, यानी five lakh twenty five thousand का जो एसेट दिख रहा था वो कम हो गया और जितना से कम हुआ वो आपका पीएल में चार्ज भी हो गया, कोई प्रॉब्लम वाली बात यहाँ पर नहीं है आपका। और अगर हम बात करें आगे, carrying amount of asset B भी लेंगे हम, यहाँ पर हम लेंगे इन्वेंट्री और हम लेंगे गुडविल। ये सारे सीजीयू के हिस्से, ये चार हिस्से, चार स्तंभ है किसके, सीजीयू ए के। तो यहाँ पर आप देखिए carrying amount of asset A क्या हुआ, four eight nine seven three zero, और carrying amount of asset B हमने निकाल के रखा था आपके लिए, ये रहा थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड।
और इन्वेंट्री भी इसका हिस्सा था, इन्वेंट्री शायद टू लाख रुपीज़ का था और गुडविल वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का था। तो आपका आ रहा three fifty, four fifty, five lakh, seven lakh, eleven lakh eighty nine thousand seven hundred thirty का आपका कैरिंग अमाउंट ऑफ सीजीयू हुआ एक। अब मेरी बात को समझो, हमने ये तो ले लिया, हमने ये इसलिए लिया सारा का क्योंकि रिकवरेबल अमाउंट पूरे एंटायर सीजीयू का निकल के आएगा, तो उसी से कंपेयर करने के लिए हमने ये लिया। पर बताओ क्या इंपेयरमेंट इन सब पे होगा? क्या एसेट ए पे फिर से इंपेयरमेंट हो सकता? मैं कहूंगा नहीं हो सकता। मैंने आपको ऑलरेडी रेगुलर क्लास में बताया था कि नहीं हो सकता क्योंकि ऑलरेडी इंपेयर हो गया। अरे ए को कितना पीटोगे, बार बार पीटोगे क्या? ये ऑलरेडी इंपेयर हो गया, अपने रिकवरेबल अमाउंट में आके पहुंच गया, यानी इससे तो हमें इतना बेनिफिट अब मिलेगा ही। रिकवरेबल अमाउंट तो इसका इतना ही है, four eight nine seven three zero, तो और इससे नीचे गिराने का तो कोई सेंस ही नहीं बनता, और इससे नीचे गिराने का कोई सेंस ही नहीं बनता। अरे आपका मार्क्स जो है वो थर्टी आना चाहिए था, आपको सेवेंटी दे दिया हमने गलती से, तो इंपायर करके थर्टी पे पहुंचा दिया, तो वापस से इंपायर करूँ आपको? नहीं करूंगा ना, आपका हो गया, आपका काम हो गया, पिट चुके हो। तो एक बार जो पिट चुका बस बात खत्म उसका। इसलिए एसेट ए का फर्दर इंपेयरमेंट नहीं होगा क्योंकि वो ऑलरेडी पिट चुका है। और आगे अगर हम बात करेंगे इन्वेंट्री, इन्वेंट्री में तो आपका ind as 36 लगता ही नहीं क्योंकि ये कॉस्ट और एनआरवी विच एवर इज लोअर में मेजर होता है एज पर इंड एस 2, तो इस पे इसका तो इंपेयरमेंट हो गया नहीं, तो इसको लिया क्यों, इसको लिया क्यों हमने? इसको हमने इसलिए लिया ताकि हम रिकवरेबल अमाउंट से कंपेयर कर सके, क्योंकि रिकवरेबल अमाउंट पूरा सीजीयू का बताएगा और उस सीजीयू के अंदर इन्वेंट्री भी है, तो बेटर कंपैरिजन के लिए हमें ये लेना पड़ा, पर इसका इंपेयरमेंट होगा नहीं। तो आगे जो भी इंपेयरमेंट होगा वो किस पे होगा? वो एसेट बी पे होगा और गुडविल पे होगा प्रो राटा। पर यहाँ पर गुडविल पे तो प्रो राटा होता नहीं, गुडविल तो सबसे पहले उड़ता है, बाकी रिमेनिंग एसेट्स पे प्रो राटा होगा, और बाकी रिमेनिंग एसेट्स गुडविल के बाद, गुडविल के बाद बचा कौन है? सिर्फ और सिर्फ एसेट बी बचा है, क्योंकि एसेट ए तो ऑलरेडी इंपायर हो चुका है, इन्वेंट्री तो इंपायर होता नहीं है, और गुडविल के बाद, गुडविल के बाद बचेगा कौन? एसेट बी बचेगा। तो चलिए मजा तो आएगा मैं। अब हम देखते हैं यहाँ पर रिकवरेबल अमाउंट क्या है। रिकवरेबल अमाउंट ऑफ सीजीयू ए नहीं है, ये तो एसेट ए था, ये हम लोग सीजीयू लिख देते हैं, बस सीजीयू हमने लिखा, रिकवरेबल अमाउंट ऑफ सीजीयू। तो आप यहाँ पर देखिए, हम इन्होंने बताया the inventory has been valued in accordance with Ind AS two, मतलब जो है इंड एस 2 के हिसाब से वैल्यू हो चुका है। अगर आपका कुछ यहाँ पर एनआरवी दिया हुआ रहता तो हम क्या करते हैं, अपडेटेड कैरिंग अमाउंट लेते हैं इन्वेंट्री का, जिसका मैंने एग्जांपल आपको करा दिया ऑलरेडी। आगे बढ़ते हैं, the recoverable amount of CGU is ten lakh. देखो ना, सीजीयू का रिकवरेबल वैल्यू बता दिया मैं कितना, ten lakh thirty first March two thousand eighteen को। फिर नेक्स्ट ईयर आ गया तो बात की बात है, तो थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 को रिकवरेबल अमाउंट कितना है, टेन लाख रुपीज है। देयरफॉर इंपेयरमेंट ऑफ सीजीयू कितना होगा, ये होगा one one eight nine seven three zero minus ten lakh, यानी one eight nine seven three zero होगा। और बता दो मुझे ये फर्स्ट एलोकेट होगा तो गुडविल कितना होगा, गुडविल कितने का है, ये तो गुडविल है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, इसको एलोकेट किया जाएगा, और रिमेनिंग To asset B, asset B को एलोकेट किया जाएगा रिमेनिंग पे, कितना, वही रिमेनिंग 39730 एसेट बी को एलोकेट किया जाएगा। तो यहाँ पर अब मैं लिखूंगा क्या पता है, रिवाइज कैरिंग अमाउंट लिखूंगा थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 का सबका। मैं लिखूंगा एसेट ए का, एसेट ए का तो हमने और इम्पेयरमेंट करना नहीं, पहले इम्पेयर करके हमने निकाला था 489730, है ना। एसेट बी ये हमने निकाला, इसका कैरिंग अमाउंट था कितना, 3,50,000 इसका कैरिंग अमाउंट था ना पहले इम्पेयरमेंट से पहले, और इस पर 39730 इम्पेयरमेंट हो जाएगा। और इन्वेंट्री तो वही का वही रहेगा, 2 लाख का 2 लाख ही रहेगा। और गुडविल आप देखिए, गुडविल आपका पूरा 1,50,000 हम पहले ही उड़ाते हैं, गुडविल 1,50,000 का था ही और हमने 1,50,000 पूरा का पूरा उड़ा दिया। तो ये आएगा कितना, 489730, ये ऑलरेडी इंपायर हो गया इसलिए स्टार्ट दिया, इंपायर होगा नहीं, और इन्वेंट्री भी स्टार्ट देना, ये कभी इंपायर नहीं होते, इंडेक्स 2 के हिसाब से इंपायर होता है। यानी 3,50,000 माइनस 39730, ये आ रहा 310270, ये आ गया 2 लाख ही रहेगा आपका ये, और ये आपका नील हो गया। और अगर इन सब का टोटल करें तो मेरे ख्याल से 10 लाख ही आना चाहिए, हाँ 10 लाख आ रहा है। तो जो रिकवरेबल अमाउंट था देखिए वही रिवाइज कैरिंग अमाउंट हो गया ऑफ सीजीयू, सीजीयू का 10 लाख आ गया हमारा। तो थर्टी फर्स्ट मार्च तक हमने कर दिया, ये थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 तक हमने हिसाब भी कर दिया और हमारा ये सारे रिवाइज्ड कैरिंग अमाउंट हमारे आ चुके हैं इंडिविजुअली, कोई प्रॉब्लम यहाँ तक नहीं हुआ। तो यहाँ तक अगर मैं आपको एक बार रिवाइज करा दूं, मैंने आपको ज़्यादा कुछ पढ़ाया नहीं, मैंने क्या किया अभी तक मैं आपको बता दूं, मैंने दोनों का कैरिंग अमाउंट निकाला थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 का। चलिए अच्छी बात है, ये क्वेश्चन आएगा ना तो 12 मार्क्स तक का आराम से आएगा क्वेश्चन, ध्यान रखना। फिर आगे मैंने वैल्यू इन यूज निकाला मशीन ए का, fair value minus cost to sell निकाला, जिसमें मैंने एक, अ, आपका चार्जेस नहीं लिया था, कौन सा, अ, वैल्यूएशन का चार्जेस नहीं लिया था, क्योंकि वो ऐसे भी लगना है वैसे भी लगना है। और फिर इसके बाद रिकवरेबल अमाउंट निकाल के इंपेयरमेंट लॉस निकाला, ये एसेट ए का इंपेयरमेंट लॉस है, एसेट ए को हमने इंपेयर करके इसका रिवाइज कैरिंग अमाउंट पता कर लिया और वही हम यहाँ पर रखेंगे। फिर बाकी सारे जो है उसका कैरिंग अमाउंट जो भी अपडेटेड कैरिंग अमाउंट है वो लिया, उसको सीजीयू से कंपेयर किया रिकवरेबल अमाउंट से, इंपेयरमेंट लॉस आया तो हमने पहले गुडविल को इंपेयर किया, बाकी सारे को प्रो राटा, प्रो राटा में कोई था ही नहीं, सिर्फ एक किलो था, एसेट बी था, क्योंकि एसेट इंपेयर हो चुका, इन्वेंट्री इंपेयर होता नहीं है, तो एसेट बी को हमने इंपेयर कर दिया और फाइनली हमारे रिवाइज कैरिंग अमाउंट यहाँ तक आ गए, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई हमें यहाँ तक। तो अब हम आगे बढ़ सकते हैं, आगे हम क्या बढ़ सकते हैं, आगे आप देखिए, आगे यहाँ से क्या बोल रहे हैं, in the next year the company has done the assessment of the recoverability of the CGU and found that the, uh, value of such CGU is rupees 11 lakh. That is on 31st March 2019. The recoverable amount of machine A is rupees four lakh fifty thousand and combined machine A and B is rupees seven lakh sixty thousand on 31st March 2019. तो यहाँ पर इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा कि आगे रिवर्सल का कुछ कंडीशन हमें नजर आ रहा है। तो चलिए रिकवरेबल का कंडीशन जो भी हमें नजर आ रहा है, सबसे पहले तो हमें थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 का क्या करना पड़ेगा, Revise carrying, sorry carrying amount निकालना पड़ेगा आफ्टर डेप्रिसिएशन। तो जो भी डेप्रिसिएशन वगैरह होना है उसका हम करके निकालेंगे यहाँ पर। तो आप देखिए carrying amount on thirty first March two thousand nineteen सबसे पहले हमें जानना है। सबसे पहले तो मैं थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 का जानना है, क्योंकि ये तो आपका थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 का कैरिंग अमाउंट है। तो आपका क्या होगा देखिए four eight nine seven three zero आपका क्या है, कैरिंग अमाउंट है। अब बताइए इसका लाइफ और कितना बचा हुआ, इसका लाइफ बचा हुआ था थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 को फाइव ईयर्स का। तो ये जो four eight nine seven three zero आपका जो है ये डेप्रिशिएट होगा आपका फाइव ईयर्स में, लेकिन ऐसे नहीं होगा। फिफ्टी थाउजेंड का आपका सेल्वेज भी तो है, तो डिवाइडेड बाई क्या होगा, फाइव ईयर्स होगा। यानी फिफ्टी थाउजेंड का सेल्वेज निकालने पर ये आपका डेप्रिसिएशन का पार्ट है। मतलब मैंने कुछ नहीं किया, मैंने आपको कहा कि four eight nine seven three zero, simple सी बात है, मैं four eight nine seven three zero को डेप्रिशिएट करूंगा ही नहीं, मैं इसमें से फिफ्टी थाउजेंड हटा के डेप्रिशिएट करूंगा, क्योंकि फिफ्टी थाउजेंड सेल्वेज का मिलेगा मुझे। अब जो बचा हुआ वो डिवाइडेड बाय फाइव ईयर्स होगा, यानी eight seven nine four six depreciate होगा यहाँ पर, एट सेवन नाइन फोर सिक्स आपका डेप्रिशिएट होगा। और इसको हम जीरो जीरो के लिए राउंड ऑफ करने के लिए करें, एट सेवन नाइन फाइव जीरो में कर रहा हूँ, इंस्टीट्यूट तो और भी ज़्यादा राउंड ऑफ कर रहा है, मैं तो कम ही कर रहा हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देखो four eight nine seven three zero minus eight seven nine five zero, ये आ रहा four zero one seven eight zero. ये आपका आ गया कैरिंग अमाउंट कब का, थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 का, एसेट ए का। फिर अगर हम एसेट बी की बात करें तो एसेट बी का कैरिंग अमाउंट कितना है, ये ना three one zero two seven zero. और एसेट बी में तो कोई भी सेल्वेज है नहीं, और इसका लाइफ अभी तक पहले थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 तक इसका लाइफ थ्री इयर्स ही जा चुका था, क्योंकि वन अप्रैल 2015 को खरीदा था। तो अभी ये आप थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 के बाद जो डेप्रिशिएट होगा over a period of seven years होगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सेवन ईयर्स करेंगे। यार डबल फोर थ्री टू फोर तो डबल फोर थ्री टू फाइव लिख देता हूँ मैं, ये डबल फोर थ्री टू जीरो भी लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, जीरो में रखता हूँ चलेगा। आप एग्जैक्ट रखो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसे ने ज़्यादा राउंड ऑफ किया, मैं कम ही कर रहा हूँ यहाँ पर। यहाँ पर हम लिख three one zero two seven zero minus double four three two zero, ये आपका two six five nine five zero, ये हमारा कैरिंग अमाउंट आ गया थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 का। अब हमें देखना है क्या इन्वेंट्री का कोई अपडेटेड वैल्यू बताया हमें यहाँ पर, चेक कर लेते हैं।
रिकवरेबिलिटी सीजीयू का बता दिया और रिकवरेबल वैल्यू मशीन ए का एंड कंबाइंड मशीन ए और बी का सेवन लाख सिक्सटी थाउजेंड। आप देखिए यहाँ पर सीजीयू का रिकवरेबल वैल्यू इलेवन लाख बताने का मतलब क्या पता है, इसके अंदर एसेट ए बी और इन्वेंट्री और सब कुछ मिला के, इन्वेंट्री वगैरह सब कुछ मिला के आ गया। और नीचे आपको बताने का मतलब है मशीन ए का बता रहा है और combine machine A and B का मिला के बता रहा है। गुडविल तो रहा नहीं, गुडविल तो हमने ऑलरेडी इंपायर पहले ही कर दिया, यहाँ पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और आप यहाँ पर देखोगे, चलिए तो क्लियर है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। हम यहाँ पर हम आगे बढ़ते हैं। तो आगे हम कैसे बढ़ेंगे, आगे हमारे पास कैरिंग अमाउंट है इन सबका। अब हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर आगे, आगे अगर हमें यहाँ पर जैसे कि रिकवरेबल अमाउंट हमें दिया हुआ है कंबाइंड मशीन ए और बी का, तो इस बार में इन्वेंट्री का सहारा नहीं लेने से भी चलेगा, इन्वेंट्री का सहारा हम नहीं ले तो भी चलेगा, पर फिर भी ठीक है सीजीयू पूरा है तो सीजीयू का ही साथ लेंगे। चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली आपका इन्वेंट्री भी आ गया, टू लाख का आपका इन्वेंट्री है कैरिंग अमाउंट। क्या गुडविल था यहाँ पर हमारा, देखिए गुडविल नील था, तो ये हमने अपडेट कर लिया डेप्रिशिएट के बाद। इन्वेंट्री में तो ऐसे भी डेप्रिसिएशन थोड़े ना होता है, तो हमने इसका टू लाख माना। तो यहाँ पर हमारा कैरिंग अमाउंट आ जाएगा कब का, थर्टी फर्स्ट मार्च टू थाउजेंड नाइनटीन का, four zero two six five nine two lakh, ये आ रहा है eight six double seven three zero हमारा आ रहा है यहाँ पर, है ना, कैरिंग अमाउंट। और रिकवरेबल अमाउंट कितना दिया हुआ है थर्टी फर्स्ट मार्च टू थाउजेंड नाइनटीन का, एंटायर सीजीयू का हमें देखना है। और ऐसे भी सीजीयू पूरा जो सीजीयू एक बना है तो सीजीयू का हम सहारा लेंगे, क्यों कंबाइंड मशीन का लेना, कोई सेंस नहीं बनता, सीजीयू का ही पूरा लेना है, क्योंकि सीजीयू वो स्मॉलेस्ट ग्रुप रहता है ऑलरेडी वो, तो स्मॉलेस्ट ग्रुप ऑफ सीजीयू आपका पूरा रहेगा। एंड उसका सीजीयू का यहाँ पर देख सकते हो आप कि रिकवरेबल अमाउंट हमें बता दिया इलेवन लाख का, है ना। तो देयरफॉर हमें यहाँ पर दिख तो रहा है कि reversal, there is therefore there is a case of reversal of impairment loss, reversal of impairment loss का केस है। तो आपको याद होगा मैंने आपको बेसिक में समझाया था कि रिवर्सल ऑफ इंपेयरमेंट लॉस ऐसे नहीं कि हम हवा में उड़ा के कर देते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। हम ये चेक करते रिवर्सल ऑफ इंपेयरमेंट लॉस के वक्त कि जितना आपका रिवर्सल हो रहा है वो उतना नहीं होना चाहिए कि वो रिकवरेबल अमाउंट को पार कर जाए। और दूसरी चीज हम ये देखेंगे कि कैरिंग अमाउंट आज की डेट में कितना होता had there been no impairment loss charge earlier. यानी पहले अगर हम कोई इंपेयरमेंट लॉस चार्ज ही नहीं करते तो आपका कैरिंग अमाउंट आज के डेट में कितना होता, और उससे ज़्यादा हम इंपेयरमेंट नहीं कर सकते। तो इसलिए इसके लिए हमें कैलकुलेशन करने के लिए अगर हमें कैलकुलेशन करना होगा of reversal of impairment loss, तो इसके लिए हम कहेंगे सबसे पहले पता है क्या, carrying amount of CGU had there been no impairment loss, अगर कोई इंपेयरमेंट लॉस होता ही नहीं तो आपका कैरिंग अमाउंट आज के डेट में क्या होता है, मतलब बिगिनिंग से हम एसेट को लेंगे और बिगिनिंग से हम डेप्रिशिएट लगाएंगे और इंपेयरमेंट नहीं करके देखेंगे कि क्या आज का वैल्यू होता। तो देखिए ना, सोचिए ना, अगर एसेट ए का पहले कभी जिंदगी में इंपेयरमेंट ही नहीं होता, एसेट ए टेन लाख में आपने खरीदा है, एसेट ए आपने टेन लाख में खरीदा, और जैसे मैंने आपको समझाया था कि नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड ही टेन ईयर्स में डेप्रिसिएशन होगा क्योंकि सेल्वेज है फिफ्टी थाउजेंड का। तो आप समझिए आज का डेट क्या है, आज हमारा डेट है थर्टी फर्स्ट मार्च टू थाउजेंड नाइनटीन, और मुझे याद है इसने खरीदा था फर्स्ट अप्रैल टू थाउजेंड थर्टीन को। एसेट ए खरीदा गया था फर्स्ट अप्रैल टू थाउजेंड थर्टीन को, बुक में लिखा हुआ है, और एसेट बी खरीदा गया था फर्स्ट अप्रैल टू थाउजेंड फिफ्टीन को। तो एसेट ए फर्स्ट अप्रैल टू थाउजेंड थर्टीन को खरीदा, आज है थर्टी फर्स्ट मार्च टू थाउजेंड नाइनटीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन, यानी सिक्स ईयर्स। तो ये सिक्स ईयर्स का आपका डिवाइडेड बाय टेन ईयर्स तो होगा यहाँ पर, इंटू सिक्स ईयर्स का हमारा डेप्रिसिएशन हो जाएगा। तो मशीन एसेट ए का कैरिंग अमाउंट क्या होगा, had there been no impairment loss, nine lakh fifty thousand divide by ninety five thousand into six हो जाएगा, माइनस टेन लाख, फोर लाख थर्टी थाउजेंड आ रहा है इसका। यानी अगर कोई इंपेयरमेंट लॉस नहीं होता, जिंदगी में कभी कोई इंपेयरमेंट लॉस नहीं होता, तो रिवर्सल भी नहीं होता। तो हम ये जानने की कोशिश करें कि कोई इंपेयरमेंट लॉस नहीं होता तो आपका कैरिंग अमाउंट क्या होता, फोर लाख थर्टी थाउजेंड होता। एसेट बी का अगर मैं बात करूँ, एसेट बी हमने खरीदा था फाइव लाख में, इसमें कोई सेल्वेज था नहीं। तो यहाँ पर अगर कोई भी इंपेयरमेंट, अ, लॉस नहीं होता तो हम क्या करते, सीधा फाइव लाख को टेन ईयर्स में डेप्रिशिएट करते, और ये फर्स्ट अप्रैल टू थाउजेंड फिफ्टीन को खरीदा, आज ये थर्टी फर्स्ट मार्च टू थाउजेंड नाइनटीन, यानी फोर ईयर्स, तो ये आपका कितना आएगा, थ्री लाख आएगा, है ना। टू लाख का डेप्रिसिएशन चार सालों में थ्री लाख आपका आ जाएगा। इन्वेंट्री, इन्वेंट्री हमारा कितना होगा, टू लाख का ही होगा हमारे यहाँ पर इन्वेंट्री, ऑब्वियस सी बात है। और गुडविल तो ऐसे भी है नहीं, वो उड़ चुका है तो उसका कोई काम नहीं है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि कितना हमारा होता है। यहाँ पर देखिए आप four lakh thirty thousand, three lakh, seven lakh thirty thousand, nine lakh thirty thousand होता है हमारा। Had there been no impairment, अगर इंपेयरमेंट नहीं होता तो इतना होता। और आप देखिए रिकवरेबल अमाउंट कितना दिया हुआ है हमें, मतलब हम नाइन लाख थर्टी थाउजेंड से ज्यादा वैल्यू कैसे दिखा सकते हैं, आप सोचिए, वो भी रिवर्सल के नाम पे। अगर कोई इंपेयरमेंट ही नहीं होता तो आपका कैरिंग अमाउंट आज के डेट पे इतना ही होता। गुडविल तो ऐसे भी रिवर्सल नहीं होता, उसे मत लेना, उसे हटाओ। तो उसके अलावा आपका आज का कैरिंग अमाउंट कितना होता, नाइन लाख थर्टी थाउजेंड होता। तो रिवर्सल ध्यान रहे नाइन लाख थर्टी थाउजेंड से ऊपर कभी जाएगा नहीं, वो कभी नहीं जा सकता, ये आपको समझना है, वो कभी पॉसिबल ही नहीं जाने का। और दूसरी चीज अगर मैं रिकवरेबल अमाउंट की बात करूं तो रिकवरेबल अमाउंट हमें दिया हुआ है इलेवन लाख रुपीज का।
तो चलिए ठीक है, तो यहाँ पर हम ऑब्वियसली बात है हम इसको कंसिडर नहीं करेंगे, हम लोअर वाले को कंसिडर करेंगे, ये वाला हम कंसिडर करेंगे। तो आपको ये समझना है कि एसेट ए, देखिए एसेट बी तो इंपायर हुआ ही नहीं था तो उसका रिवर्सल का बात ही नहीं आएगा। अल्टीमेटली रिवर्सल का अगर बात आएगा तो एसेट ए का आएगा और रिवर्सल का बात आएगा तो एसेट बी का आएगा। तो आपको ये समझना है कि एसेट ए जो है ना वो रिवर्स होने पर भी मैक्सिमम फोर लाख थर्टी थाउजेंड तक ही पहुंचेगा, उससे ज्यादा नहीं पहुंच सकता वो। और एसेट बी जो है मैक्सिमम थ्री लाख तक ही पहुंचेगा। तो हम ये कह सकते हैं therefore reversal of asset A आपका कितना होगा, फोर लाख थर्टी थाउजेंड तक ही मैक्सिमम पहुंच सकता है। और आज की डेट में है कितना, आज की डेट में four zero one seven eight zero, ये आज की डेट में। तो रिवर्सल होगा कितना, टू एट डबल टू जीरो का रिवर्सल हो जाएगा। और ये पीएल में क्या होगा, क्रेडिट हो जाएगा, है ना, पीएल में क्रेडिट हो जाएगा। फिर अगर हम बात करेंगे रिवर्सल ऑफ एसेट बी की, तो ये आपका थ्री लाख से ज़्यादा हो नहीं सकता। रिकवरेबल अमाउंट ऑलरेडी ज़्यादा तो टेंशन वाली बात नहीं है। यहाँ पर आपका बी का कितना two six five nine five zero, three lakh, ये आ रहा थ्री फोर जीरो फाइव जीरो, यानी इतना पीएल में क्या होगा, क्रेडिट हो जाएगा। तो अल्टीमेटली यहाँ पर हमारा आंसर खत्म होता है। बस मैं आपको एक बार बैलेंस शीट में एक चीज़ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि थर्टी फर्स्ट मार्च को, थर्टी फर्स्ट मार्च टू थाउजेंड नाइनटीन को बैलेंस शीट में क्या था पता है, एसेट ए था जिसका वैल्यू कितना था, four zero one seven eight zero था। एसेट बी था जिसका वैल्यू था थर्टी फर्स्ट मार्च टू थाउजेंड नाइनटीन को हमने कैरिंग अमाउंट निकाला था two six five nine five zero, और इन्वेंट्री था, इन्वेंट्री था, इन्वेंट्री का वैल्यू कितना है, टू लाख है, ये तो टू लाख रहेगा हमारा। चलिए इन्वेंट्री का तो रिवर्सल होना नहीं। तो एसेट ए का मैंने आपको समझाया कि रिवर्सल कितना होगा। हमने कहा कि एसेट ए जो है मैक्सिमम वो पहुंचेगा कहाँ तक, फोर लाख थर्टी थाउजेंड तक, क्योंकि अगर कोई इंपायरमेंट ही नहीं होता तो फोर लाख थर्टी थाउजेंड आपका कैरिंग अमाउंट होता, तो उससे ज़्यादा हम रिवर्सल कर नहीं सकते। तो ये आपका होगा फोर लाख थर्टी थाउजेंड। तो हमने देखा कि इससे अल्टीमेटली रिवर्सल होगा टू एट डबल टू जीरो और ये पीएल में क्रेडिट हो जाएगा रिवर्सल के नाम पे। फिर आगे इसका भी रिवर्सल, इंपायर होने से पीएल में डेबिट होता है तो रिवर्सल उनसे क्रेडिट होगा थ्री फोर जीरो फाइव जीरो, ये भी रिवर्सल के नाम पे क्या होगा, पीएल में क्रेडिट हो जाएगा और ये बन जाएगा कितना, वही थ्री लाख ही होगा, आप टोटल कर लो, थ्री लाख ही होना चाहिए इसका वैल्यू, ये हो गया। और गुडविल हमारा, इन्वेंट्री तो हमारा ये है ही आपका, तो अल्टीमेटली तीन फिगर हमारा, ये वाला नया, ये सारा फिगर है। तो अल्टीमेटली हमारा टोटल क्या हो गया, टोटल वैल्यू कितना हो गया, six eight seven thirty nine thirty, nine lakh thirty thousand हमारा टोटल वैल्यू हो गया। और यही तो नाइन लाख थर्टी थाउजेंड हम देखो यहाँ पर हमने लिया लोअर वाला, क्योंकि रिकवरेबल अमाउंट ज़्यादा है, पर इससे ज़्यादा हम ऊपर रिवर्स कर ही नहीं सकते। तो अल्टीमेटली बस ये हमारा बात खत्म। तो यहाँ पर हम देखते हैं एक बार, और कुछ तो क्वेश्चन ने पूछा नहीं है। कंप्यूट द क्वेश्चन का रिक्वायरमेंट क्या देख लेते हैं। Compute the impairment loss on CGO and carrying value of each asset after charging impairment loss for the year ended thirty first March two thousand eighteen. कर लिया, सारा चीज बताया हुआ आपको। Prospective depreciation for the year 2018-19 ये भी बताया था हमने, करा था डेप्रिसिएशन। फिर कैरिंग वैल्यू थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 ये भी हमने करा, सारा उसमें हमारा करा हुआ है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है यहाँ पर। एंड आपको हल्का सा फर्क दिखेगा यहाँ पर कहीं कहीं, क्योंकि राउंड ऑफ का फर्क है, कोई प्रॉब्लम नहीं, हमारा आंसर पूरा परफेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर भी हल्का सा फर्क दिखेगा, इनका eight six double seven three four है, हमारा क्या आया था, हमने eight six double seven three zero लिया था, हमने शायद राउंड ऑफ किया था, है ना, इसलिए हमने वो लिया था, कोई प्रॉब्लम नहीं है, फोर रुपीज़ से क्या फ़र्क पड़ता है। तो अब देखिए नाइन लाख थर्टी थाउजेंड आ रहा है हमारा यहाँ पर, और इन्होंने बोला कि रिवर्सल होगा कितना, six double two double six का रिवर्सल होगा, और हमारे हिसाब से रिवर्सल कितना हो रहा था, ये रहा यहाँ पर टोटल कर लेते हैं, two eight double two zero three four zero five zero six double two seven zero, ये आपका रिवर्सल हो रहा है, है ना। और इन्होंने क्या दिखाया, इन्होंने six double two double six, four rupees का वही फर्क, मैंने फोर रुपीज़ जो राउंड ऑफ किया था, है ना, हमारा है six double two seven zero, perfect है। तो देखिए आंसर पूरा परफेक्ट है, नाइन लाख थर्टी थाउजेंड भी हमारा आया, कैरिंग अमाउंट सारा चीज़ हमारा है। तो चलिए ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए क्वेश्चन थोड़ा बड़ा है, आई एग्री, पर क्वेश्चन टफ बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपका क्लैरिटी रहेगा ना तो क्वेश्चन टफ बिल्कुल भी नहीं लगेगा आपको। हमने हालांकि टाइम लिया, हमने टाइम लगाया यहाँ पर, पर मैं आपको वापस से रिपीट करा दे रहा हूँ। मैंने पहले मशीन ए को एम्पायर किया, उसको नेट वैल्यू पे लेके गया मैं। फिर मशीन ए का जो नेट वैल्यू है, नेट रिवाइज कैरिंग अमाउंट है, मशीन बी इन्वेंट्री और गुडविल इकट्ठा कैरिंग अमाउंट सीजीओ का पता किया, फिर उसको रिकवरेबल अमाउंट सीजीओ से कंपेयर किया, इंपायरमेंट आया तो पहले गुडविल को एम्पायर किया, फिर मशीन बी को एम्पायर किया। क्यों? मशीन ए तो हो नहीं सकता, हो गया इंपायरमेंट, इन्वेंट्री हम एम्पायर करते नहीं। तो ये करने पर हमारा रिवाइज कैरिंग अमाउंट आ गया। अब नेक्स्ट ईयर तक पहुंचने के लिए हमने उस पर डेप्रिसिएशन चार्ज किया, जो भी डेप्रिसिएशन चार्ज करना आपको आता है। तो थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 का हमारा रिवाइज कैरिंग अमाउंट आ चुका। अब थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 को हमारा जो रिवाइज कैरिंग अमाउंट आया, सॉरी कैरिंग अमाउंट आया आफ्टर डेप्रिसिएशन, उसको हमने कंपेयर किया रिकवरेबल अमाउंट से।
तो रिकवरेबल अमाउंट से कंपेयर करने पर हमारा क्या निकल के आया, थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 को हमारा रिवर्सल ऑफ इंपेयरमेंट लॉस निकल के आया। तो ये जो रिवर्सल हुआ, ये हमने जिस पे इंपेयरमेंट लगा उसी को तो रिवर्स करेंगे, गुडविल तो गया, वो कभी रिवर्स होगा नहीं, इन्वेंट्री तो इंपेयर हुआ नहीं था। तो एसेट ए एसेट बी को हमने देखा कि कितना रिवर्सल होना चाहिए। तो रिवर्सल के लिए हमने सीखा है कि रिकवरेबल अमाउंट से कभी ज़्यादा नहीं हो सकता और carrying amount had there be no impairment, अगर कभी इंपेयरमेंट ही नहीं होता तो कैरिंग अमाउंट आपका क्या होता, उससे ज़्यादा भी नहीं हो सकता। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हमने रिवर्सल किया और अल्टीमेटली रिवर्सल करने के बाद हमने बैलेंस शीट में आपको मैंने बता भी दिया कि अल्टीमेटली क्या आपका कैरिंग अमाउंट है। तो चलिए इसी तरीके से हमने रिवाइज भी किया एंड ये क्वेश्चन हमारा भी कंप्लीट होता है।